अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो भाई पिटारा का वीडियो आया और यहाँ वहाँ जो लाइवें होते रहती है वहाँ पे बातें हो रही थी, तो वहाँ पे लोग पूछ रहे थे क्या सांड का वीडियो आ गया, मोटी का वीडियो आ गया। तो लोग बोल रहे थे कोई फ़ायदा नहीं है देख के, कुछ नहीं है उसके अंदर, सिर्फ वही हमेशा की तरह शॉपिंग दिखाना, शाम के टाइम पे सो के उठना और एक ही बेटी के मुंह में कैमरा डालना। देख ले पिटारा, ये है तेरी औकात। सबको मना किया जा रहा था कि कोई मत देखो इसका वीडियो जाके, क्योंकि कुछ नहीं है वीडियो में, कुछ भी नहीं है, ना घर की रूटीन है, ना बच्चों की केयर है, ना कुछ है, ना बच्चों का कुछ पढ़ाई लिखाई का कुछ भी नहीं है। तो यही बात है पिटारा, तेरे वीडियो में कुछ भी नहीं होता है। उठते साथ में आयत के मुंह पे कैमरा डालती है, जो कि उसके बाल ऐसे हवा में है ना, ऐसा लग रहा होता है उसको करंट लग गए तो सारे बाल खड़े हैं उसके। और लाड़ तो तू ऐसे जता रही होती है जैसे पता नहीं तू कितना प्यार करती है उससे, लेकिन उसका हुलिया देख के, उसकी हालत देख के समझ में आता है कि तू उससे जरा भी प्यार नहीं करती है, तू जरा भी बच्चों का ख्याल नहीं रखती है। वो तो जहाज को खुश करने के लिए उसको मेरे दिल की मलिका, मेरे दिल की रानी बोल बोल के कैमरा उसके मुंह में घुसेड़ती है। और पता नहीं तुझे तैयबा से क्या प्रॉब्लम है जो तू तैयबा को वीडियो में प्यार करते हुए लेना तो बहुत दूर की बात है, नॉर्मली भी तू वीडियो में लेने के लिए राजी नहीं रहती है। पता नहीं वो गोंचू की है कि वो किसकी है जो तेरे को वो पसंद नहीं है, और ये तेरे प्यार की निशानी है, इसके लिए तू इसको इतना चाटती है, तो थोड़ी सी शर्म क्यों नहीं कर लेती पिटारा? बच्चों के साथ में इतना भेदभाव करना और बिल्लों के जैसी हरकतें करना, डूब के मरी जा तू। अच्छा अगले सीन में क्या दिखा रही है, गोंचू को बोल रही है कि मेरे बाल बनाओ। अच्छा भाई, वैसे तो ये बोलती है गोंचू अच्छा नहीं है, गोंचू मुझे पूछता नहीं है। वैसे अच्छे से दिख रहा था पिटारा कि तू उसको कैसे डमरू बजा के नचाती है और वो बंदर नाच रहा होता है। यहाँ तक के इसने बाल बनाने बोली तो वो बंदर बाल बनाने भी बैठ गया, सोचो। और ये क्या बोलती है, वो मेरी सुनता नहीं है, वो मुझे पूछता नहीं है, मेरे बच्चे बीमार रहते हैं ना, मुझे छोड़ के चला जाता है। आज तक के आप लोगों ने देखे कि वो कौसर के बाल बना रहा होगा, या असगर को देखे सलमा के बाल बना रहा होगा। इनके खानदान में किसी को देखते देखे किसी के बाल बनाते हुए, लेकिन घोंचू को आप लोगों ने देखे। फिर भी सबसे ज्यादा दुखी पिटारा ही है। खाने के टाइम पे सर ढाक के खाना खाना होता है, वैसे तो ज़्यादातर लोग फॉलो नहीं ही करते इस चीज़ को, नॉर्मली ही मतलब ये करते हैं। लेकिन हाँ, बहुत सारे लोग हैं जो इस चीज़ को फॉलो करते हैं कि अगर लड़का जात है ना तो उसको भी टोपी पहना के खाना खिलाओ, और लड़की है ना तो उसको चाहिए कि वो सर पे दुपट्टा रख के खाना खाए। ये बाल खुले करके गोंचू को बोल रही है मेरी चुटिया बनाओ, और खुद क्या कर रही है, बाल खुले रख के खाना खा रही है कि मैं चावल खा रही हूँ, मैं बिरयानी खा रही हूँ, तुम मेरे बाल बनाओ। वाह पिटारा वाह।
क्या सिखा रही है तू, क्या आवाम को दिखा रही है और क्या अपनी औलादों को सिखा रही है। कसम से ये औरत है ना, शैतान और ये औरत दोनों में कोई फर्क नहीं है। अच्छा ये पिक्चर देखो, ये पिटारा के टकले की पिक्चर है। वहाँ पे गई थी ये मलेशिया, तो इसके बाल कितने ज़्यादा घने नज़र आ रहे थे और हमने वो टाइम पे बताए थे कि इसने एक्सटेंशन लगाई हुई है और इसने क्या बोली थी कि नहीं मैं नहीं लगाऊंगी, आप लोगों के कमेंट आए तो मैंने कैंसिल कर दी कि मैं नहीं लगाऊंगी, लेकिन इसने झूठ बोल के लगाई थी। इसके रियल टकला है ना ये है, ये टकली के सर पे बाल नहीं है और दूसरों को बोलती है बड़े मुंह वालियाँ, मोटियाँ, संडियाँ, पता नहीं क्या क्या बकवास करती है और दूसरों के ऊपर नाम रखती है बैठ के। खुद का देखो, एक आंख छोटी है एक बड़ी है, मुंह इतना बड़ा है कि उसके ऊपर तंबू बांध सकते हैं। बाल है तो ना तो इसके टकले पे बाल है ना तो घोंचू के टकले पे बाल है। खुद का देखती नहीं है, दूसरों के ऊपर टॉन्ट करती है बैठ के बेशरम। और पिटारा अपनी बेटी के अंदर थोड़ी सी तमीज ही डाल देती है, उसके साथ में बैठ के खेल रही है। हालांकि घर में और भी बच्चे हैं, उनके साथ में खेलते हुए कभी नहीं नजर आती है, सिर्फ इसी के साथ खेल रही है। बाकी आप लोगों को एक और मैं बात बताऊं, आज इन लोगों ने जब इसने बोली ना कि मुझे डब्बे डब्बे लेने हैं, तो वो टाइम पे ये सबको घर में अकेले छोड़ के सिर्फ और सिर्फ आयत को अच्छे से तैयार करके अच्छे कपड़े पहना के और फिर ये घर की शॉपिंग करने के लिए निकली है। समझ रहे हो आप लोग, बच्ची को अच्छे से तैयार करके ये इसको लेके निकली है। और आप लोगों को पता ही है कि जहाज आया हुआ है, मीन्स के उसको मिलाने के लिए लेके निकली थी, वरना ये तो इसको भी नहीं लेके जाती है, इसको छोड़ के जाती है और जाएंगी लेके तो दूसरा भी एक आध दो बच्चा जरूर लेके जाती है। लेकिन इसने शॉपिंग के बहाने, जो कि अच्छा खासा ये दिन में निकली है और रात को ये साढ़े आठ साढ़े नौ बजे का कुछ टाइम था, वो टाइम पे ये वापस आई है। और सिर्फ और सिर्फ आयत को लेके जाना, वो भी उसको अच्छे से तैयार करके लेके जाना, तो इसके पीछे आप लोग समझ ही सकते हो कि वो उसको कहाँ पे लेके गई थी, किससे मिलवाने लेके गई थी। वह पिटारा और समझती है कि सब जने ना बेवकूफ़ बैठे हैं, लोगों को समझ नहीं आ रही है। अब देखो इसका न्यू ड्रामा के मुझे किचन के लिए डब्बे खरीदने हैं, गोंचू बोल रहा है नहीं कोई ज़रूरत नहीं है, और हमेशा गोसू, गोंचू इसको टोकता है कि नहीं खर्चा नहीं करो, शॉपिंग नहीं करो, ये नहीं करो, वो नहीं करो। लेकिन इस औरत को आदत है ना फिजूल खर्चा करने की, इसके लिए वो टोक रहा है। और सब जने ये भी बोल रहे थे कि तेरे खुद की कमाई है क्या जो तू मना करता है, तू टोकता है। अ, वैसे पिटारा अगर गोंचू और इसकी माँ नहीं होती ना तो पता नहीं या और कितनी ज़्यादा बर्बादी करती। लेकिन हाँ, ये जो इसने बोली है कि मैंने एक साल से कुछ खरीदी नहीं हूँ, मैंने डब्बे नहीं खरीदी, मैंने ये नहीं की वो नहीं की, तो आप लोग खुद देख सकते हो ये घर में आने के बाद में, जो कि अभी एक साल हुआ है इसको, ये घर में आने के बाद में ये तीसरी बार डब्बे खरीद रही है। आते साथ में पहले इसने खरीदी थी, मतलब किचन की शॉपिंग, टोटल शॉपिंग इसने तीसरी या चौथी बार की है और बोल रही है मैंने काफ़ी टाइम से शॉपिंग नहीं की। अगर आप लोगों को याद होगा, यहाँ पे आने के बाद में इसने सारी शॉपिंग की थी, बर्तन डब्बे डुब्बे चौकोन डब्बे लेकर आई थी, याद होगा आप लोगों को, वो सारा कुछ खरीदी थी। उसके बाद में अभी एक महीना पहले मलेशिया से आई थी तो इसने इतनी सारी शॉपिंग दिखाई थी कि मैंने किचन की इतनी सारी शॉपिंग करके आई हूँ। फिर ये बोल रही है कि मैंने कितना टाइम हो गया है शॉपिंग नहीं की हूँ। सोचो कितनी झूठी और मक्कार औरत है ये। बाकी एक चीज़ तो पकड़ी गई है पिटारा की कि ramzan जो गया है ना, तो वो लोग सुलह सफाई से ही मतलब एक प्लान के थ्रू उसको भेजे हैं, जबरदस्ती का कंट्रोवर्सी बना के उसको भेजे हैं व्यूज के लिए। बाकी ramzan का इन लोगों का कोई फड्डा नहीं है, कुछ भी नहीं है, ना कोई गिला शिकवा है, ना कोई झगड़ा है, कुछ भी नहीं है। वो जितना भी सारा कुछ हुआ था ना, वो सब कुछ जानबूझ के कंट्रोवर्सी की गई थी। अब ये जब डब्बे डुब्बे खरीद के वापस आई है तो इसने खाली अजीब और गरीब डब्बे में इसने सारा कुछ दिखाई के सामान पड़ा हुआ है, अजीब और गरीब डब्बे में, जबकि वो सब सामान इसका अच्छे वाले डब्बे में था। और ramzan गया है, अच्छे डब्बे गायब हो गए, नए डब्बे ले ली। जैसे पिछली बार अनीता गई थी तो याद है ना, बहुत सारे बर्तन इसने निकाली थी अनीता को और झाड़ू वाली चुड़ैल को बांटी थी। और क्या बोली थी, मैं ज़्यादा बर्तन नहीं रखूंगी, मेरे को चाहिए नहीं, बहुत बर्तन हो गए हैं घर में, वापरे नहीं जाते हैं, तो मैं ये भी निकाल दी, तो मैं वो भी निकाल दी करके इसने बहुत सारे नवे नवे बर्तन निकाल के बांट दी थी। और उसके बाद में अभी ये डब्बे खरीद रही है, दो तीन दिन हुआ है ramzan को जाके। और जब भी इसके गांव से गांव कोई जाता है ना, तो ये घर के कपड़े डब्बे डुब्बे ये सब खाली करती है, सब पुराना निकाल के उन लोगों को देती है और नया खरीद खरीद के आती है। तो समझ गए ना, पुराने डब्बे उठा के ramzan को दे दिए और नया खरीद रही है। तो ramzan को दे दिए मीन्स के झगड़ा लफड़ा कुछ भी नहीं है, वरना कौन देता है बताओ। अगर के इनके बीच में ऐसी कोई कंट्रोवर्सी हुई होती, ऐसा झगड़ा वगैरह हुआ होता, तो ये घर के सामान देती ramzan को। ramzan कितने बड़े बड़े थैले लेके गया है, क्या था वो थैले में, कपड़े तो उसके पास थे नहीं। आप लोगों ने देखा होगा काला टी शर्ट वो जो पहना था, तकरीबन पाँच दिन तक के वो टी शर्ट में वो नजर आया है डेली डेली। तो कपड़े तो उसके पास थे नहीं, अगर रहते तो चेंज करता। मतलब कि इसने घर का जो जूना सामान था वो सब लपेट के इसने ramzan को दिए। और क्या बोलिए, झगड़ा हुआ है, उसने धोखा दिया है, देख लो कितनी फ्रॉड औरत है ये। पिछली बार जूने बर्तन वगैरह निकाली, बोलती है ज़्यादा बर्तन हो जाते हैं, लगाने नहीं जमता है, जगह नहीं है, वापरे नहीं जाते हैं, इसके लिए निकाल रही हूँ। और अभी फिर से बर्तन खरीद रही है। और जबकि किचन से इसको कोई लेना देना नहीं है, हर एक चीज़ इसको पका पकाई मिलती है। ऐसा होता है ना कि हम अपने हाथों से पका रहे होते हैं तो हमें शौक आता है कि ये चीज़ चाहिए, वो चीज़ चाहिए, लेकिन इसको देखो कि ज़बरदस्ती की शॉपिंग करनी है इसको। सब कुछ है घर में, नया उठा के लोगों को बांट देना और फिर जाके नया नया खरीद के लेके आना, और ये सिर्फ और सिर्फ कंटेंट के लिए, बाकी इसको किचन से कोई लेना देना नहीं है। फालतू के स्टैंड खरीद खरीद के लाएंगी, डब्बे कप खरीद खरीद के लाएंगी, और वो ज-, लेकर भी क्या आई है, शीशे की बर्नियां लेकर आई है। और बार बार अन्नू को और Halima को वार्निंग दे रही है कि टूटी है ना तो आप लोगों से लूंगी, आप लोगों की पॉकेट मनी से काटूंगी। हाँ पिटारा, यही तो तेरी औकात है ना जो तू दिखा रही है। बाकी दो तीन बार ये, अ, जो इसकी आयत है वो यार यार बोलते हुए नजर आई है। गाड़ी खोलते टाइम पे भी अरे यार मम्मा ये देखो, अरे यार वो देखो। कितनी अच्छी तरबियत कर रही है ना पिटारा, बच्चों की ट्यूशन स्कूल सारा कुछ छुड़ा दी है और उसके मुंह में देखो यार यार है, यार बोल के बात कर रही है। सोचो बच्चों की तरबियत क्या हो रही है, फिर वो बड़ी होके पिटारा नहीं बनेंगी? जब पढ़ाई लिखाई नहीं, तरबियत नहीं रहेंगी तो फिर बड़ी होके वो क्या बनेंगी, दूसरी पिटारा ही बनेंगी ना। बड़ा अजीब लगा उसके मुंह से मुझे यार यार सुनते सुन के, शर्म आनी चाहिए पिटारा, क्या बच्चों को सिखा रही है तू। और आप लोग देख ही सकते हो कि इसकी छोटी वाली ना ट्यूशन तक के नहीं जा रही है। कहाँ तो तैयबा को बताई थी शुरू में कि गोंचू के वजह से इसकी पढ़ाई छूट गई है, पैसे की वजह से पढ़ाई छूट गई है। अब इससे कोई पूछे कि होम स्कूलिंग का ड्रामा करके स्कूल छुड़ा दी थी, अब तो होम स्कूलिंग भी नहीं करा रही है, तो इसमें गलती किसकी है? अब तो इसके पास पैसा भी है, हस्बैंड भी है, गाड़ी भी है, वक्त भी है, हर एक चीज है, मगर बच्चे पढ़ाई नहीं कर रहे। रीजन क्या है कोई पूछो ना। बच्चे काट खेल खेल के लोगों को बेवकूफ बना के पैसे ठगी है लोगों से, तो अब पढ़ाई क्यों नहीं करवा रही है? और देखो बच्चों को झूठ बोल के कि मैं मार्केट जा रही हूँ, बर्तन खरीदने जा रही हूँ, ऐसे बोल के सिर्फ आयत को लेके निकली, फिर वहां जाके टावर पे घूम रही है और दो तीन बर्तन लिए खाली इसने, और रात हो गई। तो आप लोग खुद समझ सकते हो कि ये कहाँ गई हुई थी, क्या करने के लिए गई हुई थी। बेटी को अच्छा खासा तैयार करके लेके जाके और आधी रात को वापस आ रही है और लोगों को ये जताती है कि मैं शॉपिंग करने गई हुई थी। अब आप लोग समझ ही सकते हो कि क्या शॉपिंग करने गई थी और क्या करने गई थी ये। और आते टाइम पे आइसक्रीम लेकर आई। अल्लाह अल्लाह, इससे पागलों की तरह मरे जा रहे थे आइसक्रीम खाने के लिए। गोचू बोलता है सबसे पहला मेरे को दे दो।
और इसने पहला उसी को दी। मतलब कि ऐसा करते हैं ना जैसे कभी जिंदगी में कुछ खाए नहीं है। जब देखो जब बाहर का खाते रहते हैं, लाते रहते हैं, घर में खाना नहीं बनता है फिर भी बर्तनें खरीदते रहती है। और इतना खाने के बावजूद भी अगर कोई मिठाई घर में आ जाए, आइसक्रीम आ जाए, ऐसे गिन के एक एक बांटते हैं, सारे जमा ऐसे हो जाते हैं जैसे कभी नसीब नहीं हुआ था। कितने होड़े हैं ना ये लोग, खाने के भूखे लालची। और बताओ कि साबुन को सूंघ सूंघ के ये लोग चॉइस कर रहे हैं कि ये मुस्तफ़ा के रूम में रहेगा, ये इसके रूम में, ये उसके रूम में। मतलब कि साबुन भी लोग रह रह के चेंज करते रहते हैं। और बॉडी लोशन और बॉडी शावर का वो सारा कुछ लेकर आई। मतलब कि इतने दिन में ये सारा कुछ नहीं था पिटारा तेरे घर में। मतलब कितना ये लोग ड्रामा करते हैं, कितना दिखावा करते हैं। पिटारा तेरे बच्चे नजर आते हैं, तू नजर आती है कि तुम लोग आठ आठ दस दस दिन तलक के नहाते नहीं हो, और फिर इस तरह से ये ड्रामा करके दिखाना, इस तरह से लोगों को बेवकूफ़ बनाना, शॉपिंग करने के बहाने ये सारा कुछ दिखाना, हद होती है पिटारा। मतलब तेरे घर में साबुन तलक के नहीं था इतने दिन से, और तुम लोग साबुन बार बार चेंज करते रहते हो, कभी ये वाला यूज़ कर, कभी वो वाला यूज़ कर। हद है, इन लोगों के अंदर बिल्कुल भी मैनर्स नाम की चीज़ नहीं है। कोई चीज़ इन लोग ऑर्गेनाइज नहीं करके रखते हैं। जानवर भी अच्छी ज़िंदगी जी रहे होंगे जैसी ज़िंदगी इन लोग जी रहे हैं। और फ्रिज को लेके भी इतने दिन से कंटेंट बना रही है, फ्रिज बिगड़ गया, फ्रिज खराब हो गया। अरे भाई नया लेना है, पता है हमें कि तुझे पैसे का सत्यानाश करने का कितना शौक है, तो ले ले, ये सब ड्रामे करने की क्या ज़रूरत है भाई। वो इसने फ्रीजर दिखाई, उसके अंदर दूध ये वो सब रखा हुआ है बोल रही है, और उसमें वो खोल के इसने दिखाई, सारा कुछ खुला रखा हुआ था। इतनी औरत जाहिल है, इतनी गंदोड़ी औरत है, इतनी हाइजीन का बिल्कुल भी लोग ख्याल नहीं रखते हैं। सारा कुछ वो डीप फ्रिज में खुला पड़ा हुआ था। और क्या बोल रही है, मैंने पनीर बनाने के लिए रखी हूँ, दो तीन बार दूध फटा है ना तो वो मैंने रख दी हूँ। पिटारा ऐसे फटे हुए दूध से पनीर नहीं बनता। मतलब कितनी गंदी औरत है यार, इसको कैसे लोग कुछ भी खाते हैं, कुछ भी करते हैं, और दूध फटते कैसे रहता है पिटारा तेरे घर में इतना। हाँ ध्यान दिया करना घर में, दिन रात बस यारों में ध्यान रहता है, तो जाहिर सी बात है घर में नुकसान तो होंगे। बॉटल को लेके उन लोगों को धमकी दे रही है कि बॉटल टूटेंगी तो तुम लोग की पॉकेट मनी से काटूंगी। ये जो दूध फटते रहता है ये भी काट लिया कर पॉकेट मनी से, क्योंकि उन लोग तो तेरे घर की मालकिनें हैं ना, उन लोग ने ठेका लिए है तेरे घर का, बेशरम कहीं की। और देखो पिंक कलर की रस्सी बता रही है, बोल रही है पता नहीं ये क्या है, ये कौन ऑर्डर किया है, ये आएंगे तो पूछूंगी। मतलब ये औरत को होश ही नहीं रहता है कि घर में कौन क्या मंगा रहा है, कौन क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा है। आखिर ये करती क्या रहती है जो इसको कुछ भी नहीं पता होता है। और ये बिस्तर दिखा रही थी कि यहाँ पे आयत सो रही है, दो ही तकिए वहां पे लगे हुए थे, और हमें पता है कि गोंचू इसी के पास में, यहीं पे इसके बच्चों के पास में सोता है, क्योंकि ये घूम फिर के आ जाती है वो बैल्कनी वाले रूम में, वहीं आके वीडियो का एंडिंग भी वहीं करती है, बैठती भी वहीं है, बातें भी वहीं करती है, दिन रात वहीं रहती है और जताती क्या है कि मैं मेरे बच्चों के पास सोती हूँ। तो आप लोग खुद सोचो कि इसको कितनी फिक्र है अपने बच्चों की और कितना सच बोलती है और कितना झूठ बोलती है ये औरत कि मैं बच्चों के पास सोती हूँ और गोचू वहाँ जाता है, गोचू वहाँ जाता ही नहीं है। वो सोता है इसके बच्चों के पास में और ये सोती है इस रूम में मुंह काला कर। पता नहीं इसकी हवस की बीमारी कब जाएंगी, इसकी प्यास कब बुझेंगी, झूठ बोलना कब छोड़ेंगी, लोगों की आंखों में धूल झोंकना कब छोड़ेंगी, समझ के बाहर है। लेकिन अभी ये जैसे Halima इसी के पास है, आप लोग देख सकते हो, इससे भी साबित होता है कि इनका कोई झगड़ा, कोई कंट्रोवर्सी सच्ची नहीं थी, कुछ भी नहीं हुआ है। Halima को छोड़ के गए हैं और जैसे ही अनीता की डिलीवरी हो जाएंगी ना, वही दिन या उसके दूसरे ही दिन ramzan भी वापस आ जाएगा। और देख लेना आप लोग, बिल्कुल वापस आएगा, जैसे कि वो मस्के पालिश कर ही रहा है अपनी वीडियो में और बताते रहता है कि आप लोग क्या चाहते हो कि मैं मुंह खोलूं, मैं पिटारा बाजी का सच बताऊं तो मैं नहीं बताऊंगा। तो ये बातों से साबित होता है कि इसका कुछ ना कुछ सच है ना, जब ही वो बोल रहा है कि मैं नहीं बताऊंगा। और तू कब तक के नहीं बताएगा, जरा डॉलर का तुझे चस्का तो लगने दे, फिर तू क्या तेरा बाप भी बताएगा। और वो बहुत जल्दी इसके घर पे वापस भी आएगा। और देख लो Halima सबूत है इस चीज का कि इनके कोई झगड़े वगड़े नहीं हुए, वरना पिटारा इस तरह की औरत है ना कि अगर समझ लो रुबीना से इसका झगड़ा है ना तो ये पूरे घर से झगड़ा मोड़ के लेके बैठ जाती है, बातें बंद कर देती है सभी से। इस तरह की ये औरत है। तो आप लोगों को क्या लगता है कि जैसे इसने लेक्चर दी कि मेरे घर में वीडियो बना रहा था, ये कर रहा था, वो कर रहा था, बोल के उसकी बुराइयां की, तो क्या वो सच्ची थी? अगर वो सच्ची रहती तो ये Halima को रख लेती घर में ना, बिल्कुल भी नहीं रखती। इसने सिर्फ और सिर्फ लोगों को बेवकूफ़ बनाई है। आप लोग देखना बहुत जल्दी ramzan है ना वापस आ जाएगा। और ramzan का घर वगैरह देखे होंगे आप लोगों ने, अच्छा खासा घर है। तो वो रह रह के गांव जाता था ना, तो वो घर का काम चालू था, जो कि अच्छे खासे ये ठूस रही थी इसके मुंह में। जाहिर सी बात है इतना ठूसी है इसके मुंह में तो वो सच कभी भी नहीं बताएगा। और लोगों को लग रहा है वो सच बताएगा, सच बताएगा, नहीं, जब तक के वो पिटारा की जाल में है ना तब तक के कुछ नहीं बताएगा। लेकिन जब उसको पैसे की लालच आएंगी, जब उसके चैनल से इतने पैसे मिलेंगे जितने पिटारा देती थी ना उससे डबल टिबल मिलेंगे ना, तब वो देखना फिर इसको कैसे ब्लैकमेल करता है। और फिर पिटारा को देखना कि वो अपनी औकात कैसे दिखाती है। फिर आप लोगों को Halima या कोई भी इसके घर में नजर नहीं आएगा। तो ये है Halima का राज जो हमें नजर आ रहा है कि Halima से उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है, ramzan से उसको प्रॉब्लम है, फिर भी Halima को रख के बैठी है। भाई ये सब है ना बेवकूफ़ बनाने के धंधे है। थोड़े टाइम में ना सारा सच इसका बाहर निकल के जरूर आएगा। तो चले इस वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।